कबीर सी की मूवी को आज 9 दिन पूरे हो चुके है और आज हम जानने कि इस मूवी ने अपने 9 दिनों में बॉक्स ओफिस पर कितना कलेक्शन किया है और इसके साथ साथ वर्ल्ड वाइट पर इस मूवी ने अभी तक कितने रोपोर्ट तोड़ती है देते रिए लेटर्स करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आखर पर क्लिक चरूर कर देना इस मूवी ने अपने पहले दिन में 20 क्रोड 21 लागों पे का क्लेक्शन कर लिया है और अपने दूसरे दिन में 25 क्रोड 31 लागों पे बॉक्स ओफिस पर धमान मचाश दूए और अपने तीसरे दिन में 27 क्रोड 91 लागों पे बॉक्स हष्पर कमा चुकिया है और आप्सरे ने ऐस 2022 क्रोड 24 लागों पे बॉक्स ओफिस पर कर चुकि है गोरे और आप देखता है कि इस मूवी ने अपने चार दिन का कि प्लेक्शक स्रूर idolat 88 क्रोड 37 लागों पे इस मूवी ने अपने चार दिनों में क्लेक्सक कर चुकी है और पांच वी दिन में इस मूवी ने 16 क्रोड 33 लागों पे वॉक्स ओफिस पर कमा चुकी है अपने चाटे दिन में 15 क्रोड 91 लागों पे वॉक्स ओफिस पर कर लिया है और अपने साथ वी दिन में इस मूवी ने 13 क्रोड 61 लागों पे वॉक्स ओफिस पर कमा चुकी है और अपने आतवे दिन में इस मूवी ने 10 क्रोड का कर लिया और अपने नोवे दिन में इस मूवी ने छे क्रोड पे बॉक्स आप्स पर कमा चुकी है और इस मूवी ने अपने कोटल कलेक्शन हो चुकह एक 124, 292,000 पर कहा जारा है कि यह मूवी काफी चल्दी कर लेगी और इस मूवी का बचट 65 क्रोर पर पताया जारा है और यह मूवी बॉक्स ओफ्स पर एक्त्म सुपरूपर हिट रहे हैं और इसके साथ साथ इस मूवी ने कई मूवियों को पीछे छोड़ा है जैसे कि अक्से कुमार की मूवी केसरी अजे देवनसर की देदे प्या कारते और टोटल धमाल जैसी मूवी को इस मूवी ने पीछे छोड़ दिया है और यह मूवी बॉक्स ओफ्स पर एक्त्म सुपरूपर हिट बताया जा रहे है और इसके साथ 2019 की सबसे ज्यादा रिकॉर्ड तोरने याली मूवी में बताया गया और इस मूवी ने सबसे ज्य